जब कभी बच्चे आपसे कहें ना कि मम्मा मूंगफली वाली चिक्की खानी है तो कोशिश करा करिए घर में बनाने की। अरे भाई, ज़रूरी थोड़ी कि हम हर चीज़ बच्चों को मार्केट से ला कर दें। तो मैं आज घर में बना रही हूँ मूंगफली की चिक्की। तो मैंने एक कप मूंगफली लिए तो मैंने एक ही कप यहाँ पर ले लिया है गुड़। तो गुड़ को ना आप इस तरीके से बारीक कर लीजिए। दूसरा ज़रूरी काम है कटोरियों को ग्रीस करना या फिर आप बटर पेपर ले लीजिए। तो मुझे तो जो चिक्की होती है ना गुड़ की, वो कटोरी में बनाना ईजी लगता है तो मैं हर एक कटोरी में देसी घी लगा देती हूँ। अब देखिए, क्योंकि चिक्की बनाने के लिए ना हाथ जलने लगते हैं, अगर हाथों से दबाते हैं तो मैंने एक टिफ़िन ले लिया है, उसकी तली में भी घी लगा दिया है। तो चलिए, ये काम तो हमारा हो गया है। गैस पे कढ़ाई रख देंगे और जो हमने मूंगफली लिया ना एक कप, उसे भूनना है लो टू मीडियम पर। और जैसे जैसे आप अपनी मूंगफली भूनेंगे ना तो वो चटकनी भी शुरू हो जाती हैं और छिलका इस तरीके से अलग हो जाता है। तो चलिए इसे गैस पे से उतार लेते हैं। किचन का ही एक किचन टॉवल ले लीजिए और मूंगफली को उस पर डाल दीजिए, क्योंकि हमें इसके छिलके भी तो उतारने हैं। अब इस किचन टॉवल पर मूंगफली डालने के बाद चारों कोनों से कपड़े को पकड़ लीजिए, क्योंकि चारों कोनों से कपड़े को पकड़ लेंगे ना तो इस तरीके से मूंगफली को अगर हाथों से रगड़ेंगे तो बाहर नहीं निकल कर आएँगे। तो बहुत अच्छी तरीके से रगड़ लीजिए, छिलके बहुत आसानी से रह जाते हैं और अगर कुछ मूंगफली के छिलके रह भी जाते हैं तो वो खाने में अच्छे ही लगते हैं। तो चलिए काफ़ी देर मैंने इसको रगड़ लिया है, तो अब इसे एक ना बाउल में निकाल लेते हैं। ये देखिए, अगर कुछ रह गए हैं तो इस तरीके से हाथों से रगड़ दीजिए और फिर पूरे ताने वाला जो झारा होता है ना, उसमें डाल के छिलके को और मूंगफली को अलग कर लेते हैं। बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। तो चलिए छिलके अलग हो चुके हैं, जो मूंगफली हमें चाहिए थी वो मिल गई है। और अब गैस पर फिर से कढ़ाई रखेंगे, उसमें डाल देंगे हमने जो गुड़ बारीक करके रखा है ना एक कप अपना, गुड़ डाल देंगे और साथ ही डाल देंगे एक चम्मच देसी घी। आप अगर चाहो तो यहाँ पर एक चम्मच पानी भी डाल सकते हो। तो चलिए गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है, हाई नहीं करना है, नहीं तो आपका गुड़ जल जाएगा। और हमें गुड़ बिल्कुल भी नहीं जलाना है, क्योंकि इस रेसिपी में अगर गुड़ जल गया ना तो हमारे चिक्की में थोड़ा सा कड़वापन आ जाएगा। तो पहले तो इसमें ये गुड़ हमारा मेल्ट होगा, फिर इसमें झाग बनना शुरू हो जाएँगे। तो हमें इसकी कोई चाशनी नहीं लेनी है, इसे चेक करने के लिए आपको इस तरीके से ना पानी लेना है और उसमें आपको गुड़ डाल देना है। और जब गुड़ ठंडा हो जाए तो हाथों से उठाकर देखिए, तो देखिए अभी ना ये चटक नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। तो केवल एक ही मिनट हमें यहाँ पकाना पड़ेगा, बहुत जल्दी इसकी ना चटकने वाली आवाज़ आपको सुनाई देगी। तो मैं दोबारा चेक कर रही हूँ, तो देखिए ठंडा होने के बाद हमने इसको तोड़ा ना तो ये एकदम टूट गया। तो चलिए अब हमारा गुड़ तैयार है। तुरंत ही आपको मूंगफली डाल देनी है और गैस का फ्लेम ऑफ नहीं करना है, आपको लो करके रखना है यहाँ पर, नहीं तो हमारा जो चिक्की ना वो कढ़ाई में जम जाएगी। देखिए जब मूंगफली हम गुड़ में डाल देते हैं तो हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है कि हम किचन काउंटर पर इसे उतार कर इसको बेलन से बेलें। तो इसीलिए मैंने कहा था ना मुझे कटोरी में ईजी लगता है, तो मैं एक एक चम्मच कटोरी में डालती जा रही हूँ। और जो दूसरा टिफ़िन लिया था जिसकी तली में मैंने देसी घी लगाया था, उससे इस तरीके से दबा रही हूँ। बहुत जल्दी दब जाती है क्योंकि ये काम हमें बहुत जल्दी करना होता है, नहीं तो इसकी शेप बिगड़ जाती है। तो चलिए करीब पाँच कटोरियों में मैंने यहाँ पर चिक्की अपनी जमा ली है और तुरंत ही ये बहुत अच्छे से सेट हो जाती हैं। इस तरीके से अपने अंगूठे से आप प्रेस करेंगे ना तो निकल जाती हैं। तो आवाज़ देख के ही आपको लग रहा होगा ना कि चिक्की कितनी ज़्यादा क्रिस्पी बनी है। आप अगर चाहो तो इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हो, सफ़ेद वाले जो तिल होते हैं ना वो भी डाल सकते हो, लेकिन जो सिंपल प्लेन वाली होती है ना हमारे घर में वही सबको सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है। तो देखिए कितनी ज़्यादा क्रिस्पी बनी है हमारी चिक्की। तो आपको ना चिक्की बनाते समय केवल इसी बात का ध्यान रखना है कि आपका गुड़ जलना नहीं चाहिए, कलर चेंज नहीं होना चाहिए। पानी में डाल के आपको चेक कर लेना है कि वो टूट रहा है कि नहीं टूट रहा है, और जैसे ही वो टूटना स्टार्ट हो आपको तुरंत अपनी मूंगफली उसमें डाल देनी है, क्योंकि अगर आप देर करेंगे तो गुड़ की चाशनी कड़वी हो जाएगी। तो चलिए एंजॉय कीजिए और मेरे चैनल को।